तो आज के इस वीडियो में हम भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करने वाले हैं। यदि अभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। तो चलिए देखते हैं राष्ट्रीय आय जो है वह क्या है। तो राष्ट्रीय आय एक वर्ष में किसी भी देश में जो है उत्पादित सामान जो होता है और उसकी सेवाओं, उसका जो मौद्रिक मूल्य का योग होता है वही राष्ट्रीय आय कहलाता है। तो राष्ट्रीय आय एक प्रवाह है, यह एक गणना है केवल, यह कोई स्टॉक नहीं है। किसी भी देश की सेवा और सामान में उत्पादन का जो योग होता है वही राष्ट्रीय आय होता है। राष्ट्रीय आय का सर्वश्रेष्ठ मापक है साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद यानी नेट नेशनल प्रोडक्ट। हिंदू वृद्धि दर संबंधित है तो जो हिंदू वृद्धि दर है वह राष्ट्रीय आय से संबंधित है। और इसका जो हिंदू वृद्धि दर है इसकी अवधारणा जो है प्रोफेसर राजकृष्ण जी थे, जिन्होंने इस अवधारणा को उन्नीस सौ इक्यासी में प्रतिपादित किया कि यदि हिंदू की वृद्धि हो रही है तो इसका मतलब है कि राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो रही है, क्योंकि हिंदू जो है हमारे भारत देश में ज़्यादा है, इसलिए वृद्धि दर हिंदुओं की वह राष्ट्रीय आय को संदर्भित करती है। और वर्तमान में राष्ट्रीय आय का गणना वर्ष में जो है यह दो हज़ार सत्रह अठारह नहीं दो हज़ार बाईस तेईस है। भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान, तो जहां भारत की राष्ट्रीय आय की बात आती है वहां सर्वाधिक योगदान जो है तृतीयक क्षेत्र का होता है। तृतीयक क्षेत्र में क्या होता है? सेवा क्षेत्र होता है, जैसे बैंकिंग हो गया, ये तृतीयक क्षेत्र में आते हैं। और भारत की राष्ट्रीय आय में सबसे कम योगदान किसका होता है? तो भारत की राष्ट्रीय आय में सबसे कम योगदान होता है कृषि क्षेत्र का, जिसे प्राथमिक क्षेत्र भी कहते हैं। अब बात करते हैं हम किसी देश की आर्थिक वृद्धि, उसका मापन होता है जी डी पी। जी डी पी संदर्भित करता है किसी देश की आर्थिक वृद्धि कितनी है। अन्नपूर्णा योजना की शुरुआत, कुछ योजनाएं हैं जिसमें अन्नपूर्णा योजना की शुरुआत जो है पच्चीस अक्टूबर सन दो हज़ार को गाजियाबाद के सिखोड़ा गांव से शुरू किया गया था। अब भारत में बेरोजगारी के आंकड़े कौन जारी करता है? तो भारत में जो बेरोजगारी का आंकड़ा होता है वह एन एस एस ओ यानी राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय द्वारा जारी किया जाता है। अदृश्य, प्रच्छन्न या छिपी बेरोजगारी कहाँ पाई जाती है? तो कृषि है जो दिखाई नहीं देती है, तो यही कृषि क्षेत्र है जहाँ बेरोजगारी छिपी होती है। अब भारत में बेरोजगारी का स्वरूप क्या है? तो भारत में बेरोजगारी जो है वह संरचनात्मक है।
अब चक्रीय बेरोजगारी ज़्यादा बार कहाँ देखने को मिलती है? तो यह जो है विकसित देशों में चक्रीय बेरोजगारी देखने को मिलती है। ग्रामीण क्षेत्र में पाई जाने वाली बेरोजगारी है तो मौसमी और अदृश्य बेरोजगारी है। शहरी क्षेत्रों में पाई जाने वाली बेरोजगारी खुली प्रत्यक्ष है, जिसमें काम उन्हें मिल गया कभी नहीं मिलता है तो वहाँ जो है बेरोजगारी सब खुला ओपन रहता है, पूरा प्रत्यक्ष रहता है। भगवती समिति संबंधित है। यदि पूछा जाए कि भगवती समिति जो बनी थी, भगवती कमेटी, वह किससे संबंधित है, तो यह बेरोजगारी से संबंधित है। और रोजगार गारंटी योजना को शुरू किया गया था, कब शुरू किया गया था? तो यह दो हज़ार छह से रोजगार शुरू किया गया था, यह महाराष्ट्र से शुरू हुआ था। और वहीं बात की जाए तो नरेगा जो है यह दो फरवरी दो हज़ार छह को आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले से इसकी शुरुआत हुई हुई थी नरेगा की। तो ये थे आर्थिक भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आज के लिए इतना ही। प्लीज़ फ्रेंड हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। तो thanks, that's all for today.